इसमें मतलब सबसे ज़्यादा जो आप बच्चर है मैं उनके लिए कहना चाहूंगा कि वो प्रैक्टिस करें वेपर का लेवा लेगनम ना तो कटें था ना इसी था बहुत अच्छा पेपर था और इसमें जी के का ज्यादा रोल नहीं है इसमें सबसे ज्यादा रीजनिंग इसमें मतलब क्या है एलफावेट वोडिंग डिकोडिंग और केमेस्ट्री तेन्थ लेविल तका जेनल सब्सक्राइब और मैक भी इतना खासा नहीं आ रहा है एक दो एक कोश्चन टर्बनोमेट्री का आए था और कोडिनेट जोमेट्री बिल्कुल भी नहीं आई है और मत एक साथ सारे कॉषरों को में इस तरह नहीं बता सकता आपकी कःपर एक आपका पेपर कैसा था डिफिकल था इजी था तुम्हें पढ़ने वालों के दिए अच्छा और कॉन सेक्षिन साथा मतलब अलाबरेटिव था टाइम टेकिंग था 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 तुम्हें एपने और गुए अग्जाम थिया है अच्छा वरिवाद गुंग्राटुलेशन्स एंड आपको इस पेपर से आपको क्या उमीद है मतल तुम्हें आपको क्वेशन्स पेपर था उसमें सबसे दादा डिफिकल्ट क्या लगा आपको अच्छा यह पहला टेम्ट था आपका पहला टेम्ट कैसा रहा था अच्छा तो इसमें आपको इसमें आप हमें आपको कितनी आपको कर रहा है कि त insulting कर रहें है लृटला है लृटल से डेलाशन्स कप्रेध कर्या लृटला कस ड्रेला न चाहीं आपको टायर और त्यृटल आ इसमें सपारय की तरहां उन्ना शरशन्स प्रफ्र चाहते हैं तो अच्छा सबसे जाधा सेक्शन कॉनसा और डिसिकल्ट लगा आपको तो कोई भी सेक्शन के तरह नहीं लगा है लेकर टाइम तेकिंग जरूर्दा साइंस सब्सक्राइब कर सकता है अच्छा ठीक है और को एक्जाम अपपियर कर रहे है अच्छा तो इस अच्छा आपको आपको सबसे जबर दिस्क्राइब को अच्छा बाइब को अच्छा ठीक है और को सबसे जदर डिसिकल्ट फॉम से ट्शन लगा? अज़ो चाहे से नाहे सब्साइब नहीं है बात्टेफर लिए अपका किपटने अटाउफ एक्सपट कर में इस पेपर में है। जरी बरना 75 प्लस तो जाएगा है। 75 तो आपका कितना उप्लस एक्सटेक कर हरे है। 0.40 बरना 70 गडरी हुआ है। depending on the difficulty